नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन अमृतांश संस्कृत पाठ्यपुस्तक क्लास सेवन के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर टेन अभ्यास है परमः गुरुः पाठ लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई है। बच्चों, आपकी बुक की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। चैप्टर वन टू ही अपलोड हुए थे क्योंकि आप लोगों की डिमांड नहीं आई। आई डिमांड आने पर मैंने चैप्टर टेन, क्योंकि सेकंड टर्म स्टार्ट हो चुकी होगी तो सेकंड टर्म में मेरे ख्याल से चैप्टर टेन से ही स्टार्ट हुआ होगा। बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा आपका चैप्टर, आपको कौन सा चैप्टर चाहिए। ओके, इस वीडियो का लिंक अपनी पूरी क्लास के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। पाठ शुरू करते हैं। अभ्यास है परमः गुरु, यानी कि अभ्यास परम गुरु होता है। मतलब अभ्यास का मतलब होता है प्रैक्टिस, ठीक है, और वही आपका सर्वश्रेष्ठ टीचर होता है, प्रैक्टिस। पूरा एक है बालक आसीत। पूरा, पूरा का मतलब प्राचीन काल में, एक का मतलब एक, बालकह का मतलब बालक, आसीत का मतलब था। प्राचीन काल में एक बालक था। ओके, तस्य नाम, तस्य का मतलब होता है उसका नाम, भोपदेव है आसीत, उसका नाम भोपदेव था। स मंद मति, मंद होता है धीरे, मति मतलब बुद्धि, वह मंद बुद्धि, मंद बुद्धि जो कम बेचारा बुद्धि वाला होता है। स मंदमती छात्र आसीत, वह मंद बुद्धि वाला छात्र था। स यत पठति, स का मतलब वह, यत मतलब जो, पठति स्म मतलब पढ़ता था, वह जो पढ़ता था, तत् विस्मरति स्म, तत् मतलब उसे, विस्मरति मतलब भूल जाता था। ओके, सर्वे तस्य उसके सभी, तस्य का मतलब उसके, सर्वे का मतलब सभी, उसके सभी सहपाठी ने, सहपाठी क्लासमेट्स, तस्य उपहासम उसका उपहास यानी कि उसकी हंसी, कुर्वन्ति स्म। अब यहां पर वैसे तो क्री धातु है जिसका मतलब होता है करना, पर यहां पर हम हंसी उड़ाते थे के अर्थ में इसका प्रयोग करेंगे। सभी उसके सहपाठी, नहीं हम स्टार्ट कैसे करेंगे, तस्य से, उसके सभी सहपाठी उसकी हंसी उड़ाते थे। ठीक है, एकदा एक बार, तस्य गुरु उसके गुरु, तस्य उपरि कुपित अभवत उसके ऊपर क्रोधित हो गए। एक बार उसके गुरु उस पर कुपित मतलब क्रोधित, अभवत मतलब हो गए, पास्ट टेंस है ना, लंग लकार। एक बार उसके गुरु उस पर क्रोधित हो गए, तम विद्यालयाच्च बहिः अकरोत् तथा उसको विद्यालय से बाहर कर दिया, पर यहां निकाल दिया के प्रयोग में भी लिख सकते हैं। ठीक है, आत्मसम्मानेन वंचिता भूतवा स अचिंत्यत, आत्मसम्मान से वंचित, भूतवा मतलब होकर, सह अचिंत्यत उसने सोचा, अहम नूनम मूर्ख अस्मि, नूनम होता निश्चय ही, मैं निश्चय ही मूर्ख अस्मि मूर्ख हूं, मम भाग्ये विद्या नास्ति मेरे भाग्य में विद्या नहीं है। दुखित सन भोपदेव इतस्ततः भ्रमणम अकरोत्। अब दुखित मतलब दुखी, आसन भोपदेव दुखी होते हुए भोपदेव इतस्ततः इधर उधर भ्रमणम अकरोत घूमने लगा। दुखी होकर या होते हुए भोपदेव इधर उधर घूमने लगा। एकदा मार्गे, एकदा का मतलब एक बार, मार्गे मतलब रास्ते में, गच्छन मतलब जाते हुए, भोपदेव है एकम मतलब एक, कूपम मतलब कुआं, अपच्छत मतलब देखा। एक बार रास्ते में जाते हुए भोपदेव ने एक कुआं देखा। तत्र काश्चन नार्य जलेन घटान पूरयन्ति स्म। तत्र मतलब वहां, काश्चन नार्य मतलब कुछ स्त्रियां, नार्य, जलेन मतलब जल से, घटान मतलब घड़े को, पूरयन्ति स्म भर रही थी। वहां कुछ स्त्रियां जल से घड़े को पूरा कर रही थी, यानी कि भर रही थी। स तत्र स्थित भूतवा, वह तत्र का मतलब वहां, जो कि एक अव्यय है, ठीक है, वह वहां स्थित भूतवा खड़ा होकर, आश्चर्यन आश्चर्य से, अपच्छयत उसने वहां खड़े होकर आश्चर्य से देखा, जस्याम शिलायाम जिस शिला यानी कि पत्थर पर, स्त्री स्त्रियां घटम स्थापयंती घड़े को क्या कर रही हैं, स्थापित कर रही हैं, स्थापित कर रही थी। तत्र एक गर्त अभवत, वहां एक गड्ढा हो गया था। जिस प, जिस पत्थर पर स्त्रियां घड़ा स्थापित करना मतलब घड़ा रखती थी, वहां एक गड्ढा हो गया था। एतत् दृष्ट्वा यह देखकर भोपदेव अचिंत्यत भोपदेव ने सोचा, यदि घटेन शिलाखंडे गर्तः भवति, यदि घड़े से शिला मतलब पत्थर के खंडे मतलब टुकड़े पर गर्तः मतलब गड्ढा, भवती मतलब हो जाता है, यदि घड़े से पत्थर के टुकड़े पर गड्ढा हो जाता है तरही तो पुनः पुनः बार बार अभ्यासेन अभ्यास करने से मम बुद्धि मेरी बुद्धि अपि मतलब भी तीव्रा भविष्यति तेज हो जाएगी। यदि घड़े से पत्थर के टुकड़े पर गड्ढा हो जाता है तो बार बार अभ्यास करने से मेरी बुद्धि भी तेज हो जाएगी। तो कुछ बालक ऐसे होते हैं जो मंद बुद्धि वाले होते हैं, है ना, जो पढ़ते हैं उन्हें भूल जाता है। आज सुन लिया उन्होंने पाठ टीचर से, कल उनसे सुनोगे तो सब गायब हो जाता है। तो वो बच्चे को अगर हम मोटिवेट नहीं करेंगे तो वो बच्चा भी ऐसे ही सोचेगा मेरे भाग्य में विद्या नहीं है, मैं वास्तव में मूर्ख हूं। लेकिन अगर वो बच्चा कोशिश करेगा तो अवश्य उसकी बुद्धि भी तेज हो जाएगी, ठीक है। एवं चिंतित्वा, ऐसा सोचकर भोपदेव पुनः, भोपदेव ने पुनः मतलब फिर विद्या प्राप्त ही विद्या प्राप्त करने के लिए संकल्पम अकरोत, संकल्प किया। ऐसा सोचकर भोपदेव ने पुनः विद्या प्राप्त करने के लिए संकल्प किया। दत्तचित्त भूतवै, दत्तचित्त होकर, दत्तचित्त भूतवा <clears throat> सॉरी स परिश्रमेन अपठत, दत्तचित्त होकर वह मेहनत से पढ़ा। फिर उसने सोचा पढ़ ही लेते हैं अब, ठीक है। दत्तचित्त क्या होता है? केयरफुली, ध्यान पूर्वक। तो ध्यान पूर्वक भी लिख सकते हैं, ध्यान पूर्वक, पर यहां पर दत्तचित ही लिखिएगा। दत्तचित होकर वह मेहनत से पढ़ने लगा, जब उसने मेहनत से पढ़ा, जब वह मेहनत से पढ़ा, कुछ भी कर सकते हैं, पर रहेगा सारा पास्ट टेंस में, पढ़ा, पढ़ने लगा, कैसे भी कर लो। एवं कालांतरे सह सहपाठीनाम आचार्याणाम च स्नेहम प्राप्तम। एवं मतलब इस प्रकार, कालांतरे मतलब कुछ समय बाद, स मतलब उसने, सहपाठी नाम मतलब सहपाठियों, आचार्य नाम च और आचार्यों यानी कि गुरुओं का स्नेह स्नेहम प्राप्तम, स्नेह प्राप्त किया। इस प्रकार कुछ समय बाद उसने सहपाठियों तथा गुरुओं का स्नेह प्राप्त किया। एष संस्कृत व्याकरणस्य महान पंडित वरदराज, वह संस्कृत व्याकरण के महान पंडित वरदराज के नाम से इति अभिधानेन प्रसिद्ध अभवत, के नाम से प्रसिद्ध हुए। स लघु सिद्धांत कौमुदी नामकम संस्कृत व्याकरणस्य पुस्तकम अरचयत। उन्होंने, पर उसने भी लिख लीजिए लेकिन रिस्पेक्ट देने के लिए बहुवचन में, उन्होंने लघु सिद्धांत कौमुदी नामक संस्कृत व्याकरण की पुस्तक की रचना की। तो वरदराज जो थे, जो भोपदेव जो थे, वो बाद में क्या बन गए? संस्कृत व्याकरण के महान पंडित, जिनके कारण आज हम ये संस्कृत के पाठ जोड़ पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं, ठीक है। तो अभ्यास ही परम गुरु होता है बच्चों। ये सारे वर्ड मीनिंग्स आपको याद करने हैं। उसके बाद एक्सरसाइज की तरफ आ जाइए। Answer the following questions in one word in Sanskrit. तस्य नाम किमासीत, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम आप लिखेंगे पूरी लाइन, तस्य नाम भोपदेव आसीत। और अगर एक पद में ही है तो फिर भोपदेव ही लिखना है, ठीक है। स कीदृश छात्र आसीत, वह कैसा छात्र था? स, अच्छा एक पद में ही देना है, मंद बुद्धि, बस आंसर आ गया आपका।
दुखित सन भोपदेव कुत्र भ्रमणम अकरोत। दुखी होकर भोपदेव ने कहां भ्रमण किया? इधर उधर। कहां घूमने लगे थे? इधर उधर, ठीक है, इतस्ततः। नारियों ने किससे घड़े को भरा था? जल से, जलेन। प्राचीन काल में एक कौन था? बालक, बालकः। आत्मसम्मान से वंचित भोपदेव ने क्या सोचा? उन्होंने सोचा अहम नूनम मूर्ख अस्मि, मैं अवश्य ही मूर्ख हूं, मैं निश्चय ही मूर्ख हूं, मेरे भाग्य में विद्या नहीं है। तस्य गुरु तम कस्मात् बहिः अकरोत्, उनके गुरु ने उन्हें कहां से बाहर निकाला? विद्यालय से, ठीक है, विद्यालयात, पूरी लाइन लिख दी है। मार्ग में खड़े होकर, मार्ग में खड़े होकर बोपदेव ने क्या देखा? मार्ग में खड़े होकर भोपदेव ने एक कुआं देखा। उन्होंने केन अभिधानेन, किस नाम से वह प्रसिद्ध हुए? वह वरदराज अभिधानेन प्रसिद्ध है अभवत। स किम पुस्तकम अरचयत, उन्होंने किस पुस्तक की रचना की? स लघु सिद्धांत कौमुदी नामकम पुस्तकम अरचयत। बेटा जी write the following according to example, जैसे विस्मृति स्म को अविस्मरत लिखा हुआ है ना, भूल जाता था, तो उसको इस प्रकार से आपको लिखना है लंगलाकार में, कुर्वन्ति स्म अकुर्वन्, पठति स्म अपठत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, सही विकल्प के सामने सही का चिन्ह लगाइए। भोपदेव मंदबुद्धि बालक था, या मंदबुद्धि छात्र था, बालक नहीं छात्र, ठीक है। गुरु उसके ऊपर क्रोधित हुए, कुपित है, मेरे भाग्य में विद्या नहीं है, पुनः पुनः अभ्यास करने से मेरी बुद्धि भी तीव्र हो जाएगी। एष यह वरदराज नाम से प्रसिद्ध हुए। मैच द सिनोनियम्स, समानार्थक पद मिलाने हैं। छात्र का विद्यार्थी, मूर्ख का मूढ़ है, कुपित का क्रोधित है, नार्य का स्त्री, घट का अब घड़ा होता है ना कुंभ है, प्रसिद्ध का विख्यात है। संस्कृत सेंटेंस बनाने हैं। तस्य का इदम तस्य पुस्तकम अस्ति, ये उसकी पुस्तक है। गुरु मम गुरु मम उपरि प्रसन्ना अस्ति, मेरे गुरु मेरे ऊपर प्रसन्न है। नूनम अहम नूनम पठिष्यामि, मैं निश्चय ही पढ़ूंगा। एकदा एक बार, एक है सिंह आसीत, एक है मृगा भी लिख सकते हैं। मार्ग में, मार्गे का मतलब मार्ग में, रास्ते में। अहम मार्गे एकम वृद्धम अपश्यम, मैंने रास्ते में एक बूढ़े को देखा। बालक है, अनुजय तीव्र बुद्धि बालक है अस्ति, अनुज तीव्र बुद्धि बालक है। ओके, यहां पर आपका चैप्टर फिनिश हुआ। बच्चों अगला चैप्टर कौन सा चाहिए प्लीज कमेंट बॉक्स में वीडियो मिलते जरूर बताइएगा। Okay, good bye.